तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते होंगे, बीते गुरुवार यानी कि 21 दिसंबर को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी बॉलीवुड के किंग खान Shahrukh khan की फिल्म डंकी। और वाकई डंकी फिल्म ने सिनेमाघरों में इतिहास रच दिया है। जिन लोगों को यह लग रहा था कि प्रभास की सलार के सामने डंकी फेल हो जाएगी, उन लोगों को मैं ये बताता चलूं कि Shahrukh khan ये बॉलीवुड का किंग खान है, ये Shahrukh khan है, ये पीछे हटने वालों में से नहीं है। और वाकई डंकी फिल्म ने सलार के सामने Box Office पर वो इतिहास रच रखा है जिसको हमेशा याद रखा जाएगा। पठान आपने देखी, कोई फिल्म क्लैश में नहीं थी। पठान फिल्म ने 1000 करोड़ से भी ज्यादा कमाए। जवान फिल्म ने कमाई की 1160 करोड़ अपने लाइफ टाइम में कमाए। लेकिन दोस्तों अब डंकी, जब साल 2023 की सबसे बड़ी फिल्म, सबसे बड़ा चैलेंज डंकी के सामने है, तो वहां डंकी फिल्म Box Office पर जिस तरह से परफॉर्म कर रही है, अपने पहले दिन एक रिकॉर्ड तोड़ ओपनिंग लेने के बाद फिल्म का जो दूसरे दिन का कलेक्शन रहा उसमें हमें गिरावट देखने को मिली थी क्योंकि सलार रिलीज हो गई थी। लेकिन भैया आज तीसरे दिन जहां फिल्म सलार को एक बेहतरीन फिल्म बताया गया है, फिल्म Box Office पर बहुत अच्छी कमाई कर रही है, लेकिन वहां दूसरी तरफ Shahrukh khan की फिल्म डंकी ने भी Box Office पर कहर बरपा दिया है, क्योंकि आज अपने तीसरे दिन सैटरडे को यह फिल्म पूरी दुनिया के अंदर एक बार फिर से हाउसफुल है और फिल्म के जो शोज है वो एक बार फिर से इंक्रीज हो गए। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में मैं आपसे बात करने आया हूं डंकी फिल्म के Box Office Collection के बारे में। अपने पहले दो दिनों में फिल्म डंकी इंडिया के अंदर टोटल कितनी कमाई करने में कामयाब रही, वहीं फिल्म का पूरे वर्ल्ड में टोटल कितना कलेक्शन हो चुका है और आज अपने तीसरे दिन ये फिल्म कितनी कमाई करने वाली है, कौन से शहर में फिल्म का क्या हाल चल रहा है। तो दोस्तों बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप बॉलीवुड के किंग खान Shahrukh khan को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों अगर बात करें फिल्म डंकी की तो राजकुमार हिरानी के डायरेक्शन में ये फिल्म बनी थी जिसका फैंस को बहुत ज्यादा इंतजार था। और इंतजार था इसलिए क्योंकि Shahrukh khan इसी साल साल 2023 में दो ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्में पहले ही दे चुके थे और उम्मीद थी कि Shahrukh khan की एक और फिल्म Box Office पर ब्लॉकबस्टर होगी और यही हुआ है। जैसे फिल्म Shahrukh khan की रिलीज हुई तो फिल्म को आउटस्टैंडिंग रिस्पॉन्स मिल रहा है। और जबकि मैं आपसे बार बार ये कह रहा हूं, सामने बहुत बड़ा चैलेंज है, प्रभास की सलार है, लेकिन बावजूद इसके डंकी फिल्म Box Office पर हिंदी भाषा की अगर मैं बात करूं, सलार फिल्म तगड़ी कमाई कर रही है, जबरदस्त कलेक्शन कर रही है, लेकिन हिंदी भाषा में यानी कि नॉर्थ इंडिया में अगर किसी की चलेगी तो वो चलेगी बॉलीवुड के किंग खान Shahrukh khan की।
दोस्तों आपको बताता चलूं मैं कि फिल्म को प्रोड्यूस किया था Shahrukh khan की पत्नी गौरी खान, ज्योति देशपांडे और राजकुमारी ईरानी ने। फिल्म में हमें Shahrukh khan के साथ विक्की कौशल और तापसी पन्नू और इसके अलावा बमन ईरानी अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म का बजट डेढ़ सौ करोड़ रुपए से भी कम का था। लेकिन दोस्तों आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बताता चलूं कि फिल्म डंकी ने अपने पहले दिन जो इंडिया में नेट कमाई की थी वो की थी ऑफिशियल उनतीस करोड़ बीस लाख रुपए की। ये पहले दिन का इंडिया में कलेक्शन था उनतीस करोड़ बीस लाख रुपए। फिल्म का जो इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन रहा था वो चौंतीस करोड़ पचास लाख रुपए रहा था। ओवरसीज से फिल्म ने कमाए थे तेईस करोड़ पचास लाख रुपए। और फिल्म की जो पूरे वर्ल्ड में टोटल कमाई थी अपने पहले दिन की ऑफिशियली वो थी अट्ठावन करोड़, यानी कि अट्ठावन करोड़। अब आता है दूसरा दिन जब सलार रिलीज हो गई थी। सलार फिल्म ने अपने पहले दिन यानी कि फर्स्ट डे को हिंदी भाषा में लगभग 16 करोड़ रुपए की कमाई की है। लेकिन अगर मैं डंकी की बात करूं तो सलार के सामने, सबसे बड़े चैलेंज के सामने फिल्म डंकी ने अपने दूसरे दिन 21 करोड़ रुपए कमाए। जहां दोस्तों 21 करोड़ रुपए, तो ये बॉलीवुड का किंग खान है, ये Shahrukh khan का स्टारडम है। आप देखिए, अगर शायद कोई और सुपरस्टार होता या किसी और अभिनेता की ये फिल्म होती तो मुझे लगता है कि सलार के सामने इतनी कमाई कभी नहीं कर पाती। तो फिल्म की जो दो दिनों की टोटल कमाई थी वो 50 करोड़ 20 लाख रुपए इंडिया से नेट हो गई थी। तो वहीं फिल्म पूरे वर्ल्ड में पिचानवे करोड़ रुपए कर चुकी थी अपने पहले दो दिनों में। लेकिन दोस्तों अब बात करूंगा मैं तीसरे दिन की, तो तीसरे दिन दिल्ली एनसीआर के अंदर 18% से ज्यादा की ऑक्यूपेंसी, और ये मॉर्निंग ऑक्यूपेंसी की मैं बात कर रहा हूं। आफ्टरनून, इवनिंग और नाइट के जो शोज होंगे वो ज्यादातर हाउसफुल रहेंगे। दिल्ली एनसीआर में फिल्म के पास एक हज़ार शोज हो चुके हैं, यानी कि फिल्म के पास आज जो शोज है वो इंक्रीज हो चुके हैं। कल लगभग नौ सौ से नौ सौ बीस शोज थे लगभग, लेकिन आज एक हज़ार शोज हो चुके हैं। तो और जिसमें से एक सौ पंद्रह ऐसे हैं जो ऑलमोस्ट फुल है और एक सौ सत्तर फास्ट फिलिंग है। ये तीसरे दिन की बात हो रही है और मॉर्निंग की बात हो रही है, क्योंकि आफ्टरनून, इवनिंग और नाइट में जो आंकड़े आएंगे वो शायद बदल जाएंगे। मुंबई की अगर मैं बात करूं तो मुंबई में दोस्तों आज कहर बरपा रही है फिल्म, सत्ताईस परसेंट से ज्यादा की मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी है। फिल्म के पास सात सौ शोज है, एक सौ पैंसठ ऑलमोस्ट फुल है और एक सौ पच्चीस फास्ट फिलिंग है। पुणे के अंदर सत्रह परसेंट से ज्यादा की ऑक्यूपेंसी, फिल्म के पास तीन सौ दस शोज है। बेंगलुरु के अंदर पच्चीस परसेंट की ऑक्यूपेंसी, फिल्म के पास चार सौ पचास शोज है। हैदराबाद के अंदर बाईस परसेंट से ज्यादा की ऑक्यूपेंसी, फिल्म के पास तीन सौ दस शोज है। कोलकाता के अंदर अट्ठाईस परसेंट से ज्यादा की ऑक्यूपेंसी, फिल्म के पास तीन सौ शोज है। अहमदाबाद में सात परसेंट की ऑक्यूपेंसी, फिल्म के पास साढ़े चार सौ शोज है। चेन्नई में अट्ठाईस परसेंट से ज्यादा की ऑक्यूपेंसी, फिल्म के पास एक सौ उनतालीस शोज है।
तो आज डंकी अपने तीसरे दिन तीसरे दिन के लिए जो फिल्म ने एडवांस की है वो की है लगभग साढ़े दस करोड़ रुपए की। तो मेरा मानना है कि आज अपने तीसरे दिन ये फिल्म पूरे इंडिया से आज अपने पहले सैटरडे को 25 करोड़ रुपए से ज्यादा की ही कमाई करने वाली है। तो फिल्म की जो तीन दिनों की टोटल कमाई है वो पिछहत्तर करोड़ रुपए इंडिया से नेट हो जाएगी। तो वहीं फिल्म पूरे वर्ल्ड में एक सौ पैंतीस करोड़ रुपए कर रही है। और दोस्तों अपने पहले तीन दिनों में ही फिल्म Shahrukh khan की अपना बजट पूरी तरह से रिकवर कर चुकी है। और आपको साफ साफ लफ्जों में अगर मैं बताऊं तो तीन दिनों में ही ये फिल्म Box Office पर सुपरहिट हो चुकी है। आगे जो फिल्म कमाई करेगी, कल संडे है, आप सभी बखूबी जानते हैं। उसके बाद न्यू ईयर की छुट्टी है, क्रिसमस है, यानी कि छुट्टियों का पहाड़ फिल्म के सामने है। और अब ये फिल्म जहां पे जाके रुकेगी, कहां जाके रुकेगी, ये किसी को कोई पता नहीं है, क्योंकि Shahrukh khan की फिल्म Dunki Box Office पर धमाल मचा रही है। लेकिन दोस्तों आपने कौन से शहर, कौन से सिटी में फिल्म डंकी देखी है, कमेंट में जरूर बताइएगा।